फोर देखिए, क्या कह रहा है? The domain of cos inverse x square minus two. अच्छा हम लोग जानते हैं कि माइनस वन टू वन होता है कॉस इनवर्स एक्स का। कॉस इनवर्स एक्स का माइनस वन टू वन होता है। ये हमें पता है इसका डोमेन, यही ना होता है, माइनस वन टू वन होता है। तो यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस फोर दिया हुआ है तो इसके लिए अगर मैं बात करूँगा तो इसका वैल्यू भी माइनस वन से ग्रेटर होगा या इक्वल होगा, यही ना होगा जी। तो अब देखिए, इसको आप इधर ले आओगे तो प्लस का हो जाएगा, या इसी को उधर ले जाओगे तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या मिलेगा यहाँ, ग्रेटर देन होगा या इक्वल होगा किसके, आपके प्लस थ्री के, है ना। तो यहाँ से हमें दो वैल्यू मिलेंगे एक्स के। एक्स का वैल्यू जो होगा लेस देन और इक्वल टू हो जाएगा आपके माइनस रूट थ्री के, है ना। और एक्स का वैल्यू जो होगा ग्रेटर देन ग्रेटर देन होगा और इक्वल टू होगा रूट थ्री के। देख लो, इससे आप लेस देन रखोगे तभी ना उसका स्क्वायर करेंगे तो हमारा थ्री से ग्रेटर होगा या थ्री के इक्वल होगा। और इससे हम लोग ग्रेटर रखेंगे, रूट थ्री से अगर ग्रेटर रखेंगे तभी ना स्क्वायर होगा, तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगा वो इससे क्या हो जाएगा, ग्रेटर होगा या इक्वल होगा। आप देख लो, अगर आप यहाँ पे कोई x की जगह फोर रखते हो तो फोर का स्क्वायर क्या आ जाएगा, सिक्सटीन आएगा, और सिक्सटीन आपका ग्रेटर है ना थ्री से, तो आप मिनिमम क्या रखोगे, रूट थ्री रख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, रूट थ्री रख सकते हो। अगर मैं पॉजिटिव वाले में बात करूंगा तो, तो रूट थ्री रख सकते हो, रूट थ्री रखोगे तो ये इसके इक्वल आ जाएगा, इससे ग्रेटर रखोगे तभी इसको सेटिस्फाई करेगा। और यहाँ भी देखो माइनस में अगर बात करेंगे तो माइनस रूट थ्री से आप यहाँ पे लेस देन रखोगे या इक्वल टू रखोगे तभी इसका वैल्यू क्या होगा, इसको सेटिस्फाई करेगा। इन दोनों से ये मिल रहा है। अच्छा, दूसरा अगर मैं देखूं एक्स स्क्वायर माइनस फोर का वैल्यू तो वह लेस देन होगा और इक्वल टू होगा वन के, तो यहाँ से देखो एक्स स्क्वायर लेस देन और इक्वल टू हो जाएगा फाइव के, ये जाके इधर ऐड होगा तो, तो इससे भी हमें दो वैल्यू मिलेगा। एक्स का वैल्यू जो होगा आपका लेस देन और इक्वल टू होगा रूट फाइव के, ठीक है। आप देख लो रूट फाइव से लेस देन और इक्वल टू रखोगे, रूट फाइव से लेस देन और इक्वल टू रखोगे तभी इसको ये सेटिस्फाई करेगा। और एक और चीज़ हो सकता है कि x का वैल्यू हम लोग ग्रेटर देन, ग्रेटर देन और इक्वल टू रखेंगे माइनस रूट फाइव के, तो यहाँ से हम लोग इन दोनों से क्या इंटरवल मिलेगा कि माइनस फाइव से माइनस रूट फाइव से सॉरी माइनस रूट फाइव से ग्रेटर होगा और उसके इक्वल होगा, बट लेस देन हो जाएगा, यहाँ पे माइनस वाले को लेते हैं माइनस रूट थ्री के और इक्वल भी होगा माइनस रूट थ्री के, और यूनियन क्या हो जाएगा, रूट थ्री से ग्रेटर और इक्वल होगा बट लेस देन और इक्वल टू होगा रूट फाइव के, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सी नंबर आंसर दिख रहा है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।